डायमंड का राज। स्वर्णा के चेहरे के रंग उड़ गए थे। वो बर्फ की तरह वहां जम गई थी। नौकर में उसके हाथ से वो क्लिप ली और उसकी जांच कराने के लिए वहां से निकल गया। वो समझ नहीं पा रही थी कि उसका अर्पिता को बेइज्जत करके मित्तल हाउस से निकालने का प्लान फ्लॉप कैसे हो गया। उल्टा अब वो किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रही थी। संजय के ऑर्डर के साथ उस हेयर क्लिप की जांच जल्दी ही खत्म हो गई। सच बिल्कुल अर्पिता का कहा हुआ था। स्वर्णा की हेयर क्लिप पर असली डायमंड नहीं लगे थे, बल्कि वो तो नकली स्टोन थे। अर्पिता बिल्कुल सच कह रही थी, वो ऑक्सीडाइज्ड किए हुए नकली डायमंड थे। बॉस, स्वर्णा मैडम की क्लिप पर लगे डायमंड नकली हैं और उसकी कीमत भी काफी कम है। नौकर संजय के सामने वो हेयर क्लिप को टेबल पर रखते हुए कहने लगा। ये सब कुछ तो अर्पिता पहले ही कह चुकी थी। बस वहां खड़े लोग पहले अर्पिता की बात का विश्वास नहीं कर रहे थे और अब उनके सामने सच आ चुका था। संजय डायमंड की जांच रिपोर्ट को देखने लगा। उसने टेबल पर से वो हेयर क्लिप उठाई और उसके साथ खेलने लगा। वो नकली डायमंड सूरज की किरणों के साथ चमक रहा था। उसे हेयर क्लिप की डिजाइन भी काफी असली लग रही थी, जिससे कोई भी उसे देखकर बेवकूफ बन सकता था। किसी को पता लगाने के लिए वो असली है या नकली, उन डायमंड्स को पास से देखने की जरूरत थी। अर्पिता ने ये कैसे किया होगा? एक मामूली नर्स होने के बावजूद उसे डायमंड के बारे में इतनी परख कैसे है? संजय की गहरी आंखें अब किसी सोच में पड़ गईं। उसके चेहरे पर कोई भी इमोशन नहीं था। वो तो सिर्फ अर्पिता को बार बार देखे जा रहा था, इस कोशिश में कि अर्पिता के एक्सप्रेशन से कुछ पता लग सके। जब अर्पिता की नजरें संजय से मिली, उसके चेहरे पर कोई गिल्ट नहीं था, बल्कि वो आगे बढ़कर कहने लगी, मिस्टर संजय, जैसा कि मैं बता सकती हूँ कि हेयर क्लिप पर लगे डायमंड नकली थे, उनकी कोई खास कीमत नहीं थी, तो ये बात बिल्कुल साबित नहीं होती कि मैं उस नकली हेयर क्लिप को चुराने के लिए इतना बड़ा रिस्क लूंगी। इस बात से क्या ये प्रूफ नहीं होता कि मैं बेगुनाह हूँ? संजय ने उसके खूबसूरत चेहरे की ओर देखा। उसकी आंखें काफी एलिगेंट और राज से भरी लग रही थीं। यही कुछ चीजें किसी को भी अर्पिता के बैकग्राउंड के बारे में पता लगाने के लिए मजबूर कर सकती थी। संजय ने वो क्लिप टेबल पर फेंक दी। वो स्वर्णा की ओर देखने लगा। स्वर्णा आंटी, आपने मेरे सर्वेंट पर झूठा इल्जाम लगाने की कोशिश की। आपको नहीं लगता कि आपको मुझे इस बारे में सफाई देनी चाहिए? मैं मैं स्वर्णा हकलाते हुए कुछ कहने की कोशिश कर रही थी कि डर के मारे वो सोफे पर बैठ गई। लेकिन अब तो उसे तकलीफ दे रहा था वो उसका हाथ था, ना कि उसकी सबके सामने हुई बेइज्जती। संजय, ये मेरी गलती है, लेकिन मेरे साथ भी धोखा हुआ है। मुझे लगा कि मैंने एक असली डायमंड की हेयर क्लिप खो दी है, इसलिए मैंने अपनी परेशानी में वो सब कर दिया। स्वर्णा अपनी बात को बीच में ही रोकते हुए अर्पिता की ओर देखने लगी। अगर उसे पता होता कि वो डायमंड नकली है तो उसने पहले क्यों नहीं कहा जब वो स्वर्णा के बालों में वो हेयर क्लिप लगा रही थी?
क्या वो किसी मुसीबत से बचना चाहती थी या उसे पता चल गया था स्वर्णा उस हेयर क्लिप को उसके खिलाफ साजिश रचने के लिए इस्तेमाल करने वाली है। स्वर्णा अपने ही ख्यालों में उलझती जा रही थी। जब उसने अर्पिता की ओर देखा, ऐसा लग रहा था मानो उसने अपनी आंखों से किसी भूत को देख लिया हो। आंटी, घर के लिए रूल्स बनाना अच्छी बात है, लेकिन घर की मालकिन कभी भी ऐसे नकली धोखे नहीं खा सकती। संजय सोफे से उठने लगा। बस स्वर्णा को ताने मार रहा था, लेकिन उसके चेहरे से कहीं से भी नजर नहीं आ रहा था। उसके चेहरे में शायद ही कोई कमी होगी। उसकी नजर भले ही स्वर्णा पर थी, लेकिन वो अर्पिता को राहत की सांस लेते हुए देख पा रहा था। आखिर ये उसके आसपास चल क्या रहा था? स्वर्णा के पास बेइज्जत होने के बाद अपनी सफाई के लिए कोई शब्द नहीं बचे थे। उसका चेहरा पीला पड़ चुका था। बिना संजय के बोले वो खुद वहां से चली गई। यहां तक कि वो उसके टेबल पर से क्लिप भी ले जाना भूल गई थी। अर्पिता की आंखों में खुशी साफ नजर आ रही थी, लेकिन संजय अभी भी लिविंग रूम में था, इसलिए वहां शांत खड़ी थी। ध्यान से सोचते हुए वो कहने लगी, मिस्टर संजय, अब कुछ नहीं बचा है तो मैं जाने की इजाजत चाहती हूँ। तुम स्टडी रूम में चलो मेरे साथ। संजय उसके बात को बीच में रखते हुए ऊपर की ओर जाने लगा। अर्पिता अपने ख्यालों में खोई उसे ऊपर जाता हुआ देख रही थी। उसके बाजू में खड़ा नौकर उसे उसके ख्यालों से जगाते हुए कहने लगा, अर्पिता जल्दी जाओ, बॉस ने तुम्हें ऊपर बुलाया है ना। तो ये कोई उसका वहम नहीं था और उसने उसे सच में बुलाया था। क्या उसे सच में विश्वास नहीं था आपकी अर्पिता ने वो हेयर क्लिप नहीं चुराई है? अर्पिता के मन में हजारों सवाल उठ रहे थे। उन्हीं सवालों को सोचते हुए वो ऊपर जाने लगी। जब वो स्टडी रूम के पास पहुंची तो उसने देखा कि स्टडी रूम का दरवाजा पूरी तरीके से बंद नहीं था। मिस्टर संजय, मैं अंदर आ रही हूं। वो अंदर आने से पहले दरवाजे को नॉक करते हुए कहने लगी। जैसे ये रूम के अंदर दाखिल होने वाली थी, वो थोड़ी चौंक गई। संजय स्टडी टेबल के पास बैठा हुआ था। उसका स्टडी टेबल काफी बड़ा और काफी पुराना लग रहा था। ऐसा लग रहा था मानो वो किसी खास किस्म की लकड़ियों से बना है। इसके पीछे लगी खिड़की से सूरज की किरणें उसके चेहरे पर पड़ रही थी। वो नीचे की ओर देख रहा था, पर उसके चेहरे की स्किन चमक रही थी। अपने सामने उस खूबसूरत सीन को देखते हुए पता नहीं क्यों अर्पिता के मुंह से कुछ शब्द निकलने लगे जो उसने कुछ देर पहले स्वर्णा को कहे थे। मेरे घर के इंसान ने तुम्हारे ऊपर चोरी का इल्जाम लगाया है, क्या तुम इसके लिए कोई सफाई देना चाहोगी?
उसका इंसान। अर्पिता के दिलों की धड़कन तेज होने लग गई। तो किसी पर डिपेंड होना ऐसा लगता था। उसे पूरा विश्वास था कि संजय ने उसे ये बचाने के लिए नहीं किया था, बल्कि वो खुद भी शर्मिंदा नहीं होना चाहता था। संजय की आवाज सुनकर ना जाने क्यों अर्पिता का दिल जोरों से धड़कने लगा। कहते हैं औरत की खूबसूरती मुसीबत लाती है, लेकिन अर्पिता ये पूरे दावे के साथ कह सकती थी कि ये सेम उसके साथ हो रहा था। उसके ठीक सामने मानो कोई शैतान बैठा था। क्या तुम्हारा मुझे देखकर मन भर चुका है? संजय अर्पिता से कहने लगा। संजय की आवाज सुनकर अर्पिता अपने ख्यालों से बाहर आई और उसे अपनी हरकत का रियलाइजेशन हुआ कि वो कब से संजय को घूरे जा रही थी। संजय इतना हैंडसम था कि किसी की नजर उसे हटती ही नहीं थी। अपना सिर उठाते हुए अर्पिता की आंखें संजय की नजरों से जा मिली। वो समझ नहीं पा रही थी कि संजय ने जो सवाल पूछा है वो सीरियस था या कोई मजाक। अर्पिता को अब काफी एम्बैरेसमेंट फील हो रही थी। मिस्टर संजय, आप क्यों मुझसे बात करना चाहते हैं? मुझे लगता है कि तुम मुझे अकेले में कोई बात समझाना चाहती हो। संजय स्टडी टेबल पर अपने हाथ को रखते हुए अपना खूबसूरत चेहरा उठाए अर्पिता से कहने लगा। भले ही उसने कुछ नहीं किया हो, लेकिन उसकी बात ने अर्पिता को टेंशन में डाल दिया था। अर्पिता को लगने लगा कि संजय ने सच में उसका विश्वास नहीं किया था। जो मैंने पहले कहा वो सब सच था। मैंने मैडम को उनके घर तक छोड़ा। उन्होंने मुझे उनके बालों पर हेयर क्लिप लगाने को कहा, तो मैंने बस उनकी मदद की। अर्पिता अपनी सफाई दे रही थी कि उसने देखा कि संजय उसकी तरफ काफी अजीब तरीके से देख रहा है। ऐसा लग रहा था मानो कोई शिकारी अपने शिकार पर नजर जमाए बैठा हो। उसकी बॉडी कांपने लगी और उसने बोलना बंद कर दिया। बिना ये सोचे कि अर्पिता ने उसे कितना नाराज किया था, वो कहने लगा, तुम्हें कब पता चला कि वो हेयर क्लिप पर लगे डायमंड नकली थे? तो इस वजह से उसने अर्पिता को स्टडी रूम में बुलाया था। क्या वो उसे सच बता दे या उसे झूठ कहे? अर्पिता कुछ देर के लिए परेशान नजर आ रही थी, लेकिन जैसे ही उसने संजय को अपनी ओर देखते हुए देखा, उसने सोचा कि सच कह देना ही सही होगा। जब स्वर्णा जी ने मुझसे कहा कि मैं उनके बालों में वो हेयर क्लिप लगा दूं, वो हेयर क्लिप कुछ अजीब नजर आ रही थी। वो बाकी की डायमंड की हेयर क्लिप से ज्यादा भारी थी और उसकी चमक भी काफी अलग थी, तो मैं उसे अच्छे से देखने लगी। अर्पिता ने कहा, अगर स्वर्णा की जगह कोई और होता तो वो अच्छाई के नाते उसे सब कुछ बता देती। हालांकि स्वर्णा उसे खुद उसके घर लेकर गई थी, क्या पता वो उसके साथ क्या करने का सोच रही थी।
इसलिए सब कुछ जानते हुए भी अर्पिता ने चुप रहने में ही भलाई समझी और इसी वजह से आज वो चोर साबित नहीं हुई। क्या तुम डायमंड के बारे में अच्छे से जानती हो? संजय अपनी आईब्रो को कसते हुए अर्पिता से पूछने लगा। एक मामूली इंसान का डायमंड्स के बारे में इतना सब कुछ जानना कोई आम बात नहीं थी। और तो और वो डायमंड हेयर क्लिप में लगे हुए थे। उस हेयर क्लिप को छूने भर से ही अर्पिता को पता चल गया था कि उन डायमंड में कुछ गलत है। इसका सिर्फ एक ही मतलब था कि वो डायमंड और उसके जैसे बेशकीमती चीजों के साथ लगातार कांटेक्ट में थी। हालांकि ऐसे किस्म के इंसान को काफी अमीर होना चाहिए था, ना कि एक मामूली नर्स। संजय की नजरें गहरी होने लगीं। वो अर्पिता को एक्सरे की तरह स्कैन करने लगा। नर्सिंग के कोर्स में एडमिशन लेने के पहले मैं एक शोरूम में काम करती थी। वो हर रोज मेरा डायमंड से बनी चीजों के साथ कांटेक्ट होते रहता था, इसलिए मेरा ये बताना बिल्कुल आसान था कि वो डायमंड असली है या नकली। अर्पिता जवाब देते देते ये नोटिस नहीं कर पाई कि संजय उसकी ओर देखकर मुस्कुरा रहा था। अर्पिता की बातों में कॉन्फिडेंस नजर आ रहा था। उसने अपनी बात खत्म ही की थी कि उसे कुछ याद आया और वो कहने लगी, don't worry, मैं अब एक प्रोफेशनल नर्स हूँ और मैं अनन्या का अच्छे से ख्याल रखूंगी। शोरूम में काम करती थी? उसने सच में इस बारे में नहीं सोचा था। इस तरीके से डायमंड के साथ कांटेक्ट में होना वाकई लाजमी था। फिर भी उसे ऐसा क्यों लग रहा था कि अर्पिता सच नहीं कह रही थी? क्या वो उस पर कुछ ज्यादा ही शक कर रहा था? मिस्टर संजय, अब आपको और कोई बात नहीं करनी हो तो मैं नीचे जाना चाहूंगी। अनन्या मेरा इंतजार कर रही होगी। जैसे ही अर्पिता ये सब कहने लगी, उसकी आंखें दरवाजे को ताक रही थीं। अनन्या के लिए उसकी फिक्र सच थी, लेकिन संजय का डर भी उतना ही सच था। वो नहीं समझ पा रही थी कि संजय का उसे यूं देखने से वो इतना क्यों डर जाती है। अगर वो और ज्यादा देर रुकती तो शायद वो सच कह देती कि उसका असली और नकली डायमंड में फर्क करना किसी शोरूम में काम करने की वजह से नहीं था, बल्कि उसे एक बड़ी कंपनी में काम करने का मौका मिला था उसकी पैनी नजर की वजह से। वो किसी भी हीरे को छू सकती थी और वो असली है या नकली ये बता सकती थी। वो हमेशा हंड्रेड परसेंट सच नहीं होती, लेकिन ज्यादातर समय उसका कहना सच ही होता। हालांकि अगर वो संजय को ये सच बता देती तो शायद वो उस पर विश्वास नहीं करता और उसके लिए नई मुसीबत खड़ी हो जाती। उसकी जैसी मामूली नर्स के लिए झूठ बोलना ही सही था। जब उसने देखा कि संजय कुछ बोल नहीं रहा था, उसने उसकी चुप्पी को हाँ समझते हुए वहां से जाने लगी। अर्पिता के जाने के बाद स्टडी रूम में संजय का असिस्टेंट आया। बॉस, अगर अर्पिता सच कह रही थी तो आज जो हुआ वो सिर्फ एक इत्तेफाक था।
उन्हें ऐसा लग रहा था कि महेश ने अनन्या के खिलाफ किसी को उस पर नजर रखने के लिए हायर किया था, लेकिन स्वर्णा ने अर्पिता से जिस तरीके से बिहेव किया था उसे साफ पता चल रहा था कि अर्पिता उनके द्वारा भेजा गया कोई मोहरा नहीं है। इत्तेफाक? Sanjay वापस अपनी सीट पर झुक गया। हमेशा की तरह अपनी लंबी उंगलियों को स्टडी टेबल पर रखते हुए काफी गहरी सोच में खोया हुआ था। Sanjay की बात सुनकर असिस्टेंट को भी कुछ अजीब लग रहा था। उसके मन में कोई ख्याल आया और वो सर उठाकर कहने लगा, बॉस, आपको क्या लगता है, क्या आज जो कुछ भी हुआ वो किसी के द्वारा कोई सोचा समझा नाटक था?